Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, आपके लिए एक ड्रेस लेकर आई हूँ। ये उस ड्रेस की छोटी सी प्यारी सी पगड़ी है और इस ड्रेस को बनाया है हमने। देखिए यहाँ पर ये ड्रेस है। इस, इस ड्रेस को हमने दो और तीन नंबर Kanha ji के लिए बनाया है। ये जो मेजरमेंट है ये दो नंबर को भी आ जाएगा और तीन नंबर को भी बहुत आसानी से आ जाएगा और बहुत ही सिंपल है इस ड्रेस को बनाना। तो आप भी अपने Kanha ji के लिए एक बार इस ड्रेस को ज़रूर बनाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने वाइट रंग का ये Cotton का कपड़ा लिया है और ये देखिए ये अस्तर का कपड़ा है। ये अस्तर का कपड़ा बहुत बारीक होता है जो कि Kanha ji के लिए गर्मी में बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको डबल करके इसके ऊपर आयरन की हुई है और इसको चौड़ाई आपको बता देती हूँ। यहाँ पर इसकी चौड़ाई है देखिए पाँच इंच। पाँच इंच चौड़ाई लेकर हमने इसको डबल कर लिया है और इसके ऊपर आयरन कर ली है। अब मैं इसकी लंबाई बता देती हूँ आपको, लंबाई कितनी है। यहाँ पर देखिए इसकी लंबाई है साढ़े तैंतीस इंच। तो इसको हमने आयरन करके अब इसके बाद क्या करेंगे हम, ये देखिए एक लेस लेंगे और इस लेस को यहाँ पर जहाँ पर हमारी फोल्ड वाली साइड है यहाँ पर इस लेस को ऐसे रखना शुरू करेंगे और पूरी पट्टी पर इस लेस को हम यहाँ पर लगा देंगे। यहाँ पर लेस को लगाने के बाद अब देखिए फिर से हम इस लेस को लेंगे और थोड़ा सा ऊपर करके इस तरह से इस लेस को एक बार फिर से अटैच करेंगे। तो पूरी पट्टी पर यहाँ से यहाँ फिर से हम इस लेस को सिलेंगे, यहाँ से लास्ट तक सिलते जाएंगे। दोनों लेस को अटैच करने के बाद देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से बना है ये। अब हमें यहाँ पर प्लेट्स लगानी है। प्लेट्स लगाकर कमर तैयार करनी है। तो यहाँ से देखिए ऐसे एक एक प्लेट लगाएंगे इस तरह से, नीचे से इक्वल रखते जाएंगे, फिर यहाँ से एक प्लेट लगाएंगे इस तरह से, थोड़ा सा गैप रखेंगे और फिर तीसरी प्लेट लगाएंगे इस तरह से, यहाँ पर थोड़ा सा गैप रखेंगे और इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगाते हुए जाएंगे और इसकी कमर तैयार करेंगे। प्लेट बनाने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये कमर रेडी हो गई है और इस तरह से ये घेरा बन करके तैयार हुआ है। अब हमें इसमें नेफा लगाना है। तो नेफा लगाने के लिए हमने यहाँ पर पट्टी को कट किया है और इसकी चौड़ाई है देखिए यहाँ पर लगभग सवा दो इंच और जो जितना नेफा है उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा। तो यहाँ पर हम देखिए क्या करेंगे, इसको ऐसे मोड़ देंगे थोड़ा सा और उल्टी साइड से रखना शुरू करेंगे यहाँ पर और इसको सिलते हुए जाएंगे इस तरह से। तो पूरी कमर पर इस तरह से हम इस पट्टी को लास्ट तक सिल लेंगे।
पट्टी को सिलने के बाद इसको हमने देखिए यहाँ पर ऐसे सीधी साइड पे कर लिया है। अब इसको यहाँ से देखिए ऐसे मोड़ देंगे, एक बार ऐसे मोड़ेंगे और इसके अंदर अब हमें डोरी लगानी है तो यहाँ पर इस तरह से डोरी को रख देंगे और डोरी को रखने के बाद यहाँ से फिर से एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर ये नेफा बनेगा और इस पट्टी पर हम ऐसे सिलाई लगाते हुए चले जाएँगे। यहाँ से मोड़ते जाएँगे, डोरी को अंदर रखते जाएँगे और इस पट्टी को सिलते जाएँगे और डोरी पर सिलाई नहीं आनी चाहिए, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, नहीं तो ये डोरी इस तरह से नहीं खींचेगी। तो चलिए यहाँ तक इसको सिल करके तैयार कर लेते हैं। नेफा लगाने के बाद अब हम चोली बनाएँगे। तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर देखिए एक पट्टी लेंगे जिसकी लंबाई है नौ इंच और चौड़ाई है दो इंच। यहाँ से इसको ऐसे मोड़ देंगे, एक बार ऐसे मोड़ देंगे और फिर यहाँ से एक बार ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएँगे। और जहाँ पर हम सिलाई लगाएँगे इसके ऊपर हम इस तरह से इस लेस को सिलते हुए जाएँगे पूरी पट्टी पर। अब इस पट्टी को हम यहाँ से देखिए बीच में से ऐसे करके कट कर देंगे। और कट करने के बाद यहाँ से देखिए एक दूसरी के ऊपर इस पट्टी को ऐसे रखेंगे और ऐसे रखने के बाद इसको यहाँ से यहाँ से सिलेंगे और सिलने के बाद इस ड्रेस के सेंटर में रखेंगे और सेंटर में रख के यहाँ पर देखिए इस नेफे के ऊपर इसको सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये चोली भी बन करके तैयार हो जाएगी। ड्रेस को बनाने के बाद अब हम इसके लिए पगड़ी बनाएँगे। तो देखिए पगड़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पट्टी को कट किया है। लंबाई है इसकी सात इंच और चौड़ाई है साढ़े तीन इंच। इसको एक बार ऐसे फोल्ड कर देंगे, एक बार ऐसे फोल्ड कर देंगे और फिर एक बार ऐसे फोल्ड कर देंगे। लगभग पौना इंच की पट्टी तैयार कर लेंगे और यहाँ पर इस पर सिलाई लगा देंगे। पट्टी को सिलने के बाद अब देखिए जहाँ पर हमने ये सिलाई लगाई है, यहाँ पर हम इस लेस को ऐसे रखेंगे और इस पट्टी पर यहाँ तक इसको सिल देंगे। पट्टी पर लेस लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर देखिए पहले पौना इंची का मार्क करना है। इसके बाद यहाँ से हम साढ़े तीन इंच पर एक मार्क यहाँ पर लगाएँगे और इस वाले मार्क को इस वाले मार्क के ऊपर ऐसे रखकर यहाँ पर देखिए और यहाँ से इसको फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर इस पर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से देखिए ये Kanha ji की कैप बन जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, Kanha ji की ये पगड़ी बन करके बिल्कुल रेडी हो गई है। जब Kanha ji इसको पहनेंगे तो यहाँ से देखिए दोनों साइड से ये इस तरह से नजर आएँगे, बहुत ही प्यारे लगेंगे। और ये हमारी आज की ड्रेस और ये इसकी पगड़ी। आपको आज की ड्रेस कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी प्रेस करिए, फिर ऑल का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।